Susbcribe करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
वेलकम फ्रेंड्स, सुस्वागतम दोस्तों। आज के इस वीडियो में हम एक स्किन क्रीम के बारे में जानेंगे जिसका आपके घर, क्लिनिक, हॉस्पिटल तथा मेडिकल पर होना बहुत ज़्यादा आवश्यक है, क्योंकि इस क्रीम को इमरजेंसी दवाओं में शामिल किया गया है। यह क्रीम कौन सी है, इसका क्या कॉम्पोजिशन है, किन स्थिति में इसका प्रयोग लिया जाता है, इसको किस तरह से लगाएं कि बेटर रिजल्ट मिले, इन सभी बातों को, इसके अलावा भी कई अन्य महत्वपूर्ण बातों को इस वीडियो में हम जानेंगे, इसलिए वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखें। मैं हूं आपका होस्ट मोहित दाधीच, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज पे कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। इस वीडियो में जिस क्रीम के बारे में हम बात कर रहे हैं उस क्रीम का नाम है silvergesic cream और इस क्रीम को BIONOVA कंपनी द्वारा बेचा जाता है। इस क्रीम का कॉम्पोजिशन इस क्रीम को स्पेशल बनाता है, जो कि है silversulphadiazine, chlorhexidine gluconate तथा Lignocaine. इस क्रीम में जो silversulphadiazine है ये एक प्रकार की टॉपिकल antibiotic दवा है जो स्किन पर बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोकती है तथा कई बार इस क्रीम का प्रयोग डॉक्टर के द्वारा सेकेंड डिग्री burn तथा थर्ड डिग्री burn में लिया जाता है। दूसरी दवा है chlorhexidine gluconate. यह टॉपिकल एंटीसेप्टिक दवा है जो स्किन पर हार्मफुल बैक्टीरिया को, जो हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, उनको खत्म करती है, साथ ही स्किन को क्लीन करने का कार्य करती है। और तीसरी दवा जो इस क्रीम को स्पेशल बना देती है वह है Lignocaine. Lignocaine एक लोकल एनास्थेटिक दवा है जो अफेक्टेड एरिया पर लगाने के बाद वहाँ के सेंसेशन को ब्लॉक कर देती है, जिस कारण से व्यक्ति में जलन तथा दर्द बिल्कुल ही महसूस नहीं होती। और यदि आप मेडिकल फील्ड से रिलेट करते हैं तो आपने यह ज़रूर से नोट किया होगा कि इस कॉम्बिनेशन की जो क्रीम है बहुत ही कम मात्रा में मेडिकल स्टोर पर अवेलेबल है। अब अगर इस क्रीम की पैकेजिंग तथा प्राइस को जानें तो यह क्रीम 30 ग्राम की पैकेजिंग में आती है और इस 30 ग्राम की पैकेजिंग की जो प्राइस है वह दो सौ पच्चीस रुपये, दो सौ पच्चीस रुपये की एमआरपी में आपको मिल जाएगी। अब वीडियो में आगे इस क्रीम के यूजेस को जान लेते हैं, किन किन स्थितियों में इसका प्रयोग लिया जाता है। तो जैसा कि यह cream topical antibiotic, topical antiseptic तथा लोकल एनास्थेटिक दवाओं का composition है, तो इसका प्रयोग स्किन से जुड़ी हुई जो समस्या है उनको ठीक करने के लिए लिया जाता है। जैसे यदि किसी व्यक्ति को skin burn हो गया हो, वह बर्न चाहे गर्म पानी से हो, चाय, कॉफ़ी या किसी अन्य लिक्विड से हो, डायरेक्ट आग के संपर्क में आने के कारण हो, किसी मेटल के टच हो जाने के कारण हो या किसी केमिकल के कारण हो, किसी भी कारण से अगर बर्न हो गया है तो उस जगह पे उस व्यक्ति की जो स्किन है डैमेज हो जाएगी, कट हो जाएगी, बहुत बड़ा घाव वहाँ पे हो जाएगा और इस घाव पर व्यक्ति को बहुत तेज़ दर्द होगा, जलन होगी। तो इस जलन तथा दर्द को ठीक करने के लिए इस क्रीम का बेहतरीन प्रयोग लिया जाता है, क्योंकि इसमें Lignocaine है, यह लगाने पर वहाँ पे सेंसेशन खत्म हो जाएगा, दर्द तथा जलन उसको महसूस नहीं होगी। साथ ही इसमें silversulphadiazine तथा chlorhexidine है, तो ये बैक्टीरिया तथा माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ को नहीं होने देंगे और वुंड बहुत ही जल्दी भर जाएगा, घाव जल्दी भर जाएगा। तो किसी भी प्रकार का अगर skin burn हो तो इस क्रीम का प्रयोग उस बर्न पे लिया जाता है। इसके अलावा यदि किसी व्यक्ति को किसी प्रकार का घाव है, वुंड है या कोई पुराना घाव है वह ठीक नहीं हो रहा है तो इस क्रीम का प्रयोग लिया जा सकता है। किसी को sports इंजरी हो गई हो, मतलब खेलते समय कोई रगड़ लग गई हो, कोई खरोच आ गई हो, तो उसे ठीक करने के लिए इस क्रीम को दिया जाता है। साथ ही कोई व्यक्ति जो उसको स्किन पर छोटा कट लग गया हो तो उस समय भी, भी इसका प्रयोग लिया जाता है। और तीनों ही कंडीशन में दर्द से राहत बहुत ही जल्दी ये क्रीम देती है। इस कारण से डॉक्टर की पसंदीदा क्रीम में ये क्रीम आती है। तो स्किन से जुड़ी हुई वह सभी समस्याएं जिसमें स्किन के जो टिश्यू है डैमेज हो जाए, व्यक्ति को दर्द होने या किसी प्रकार की जलन हो, तो उनको ठीक करने के लिए इस क्रीम को डॉक्टर द्वारा दिया जाता है। अब हम जान लेते हैं इस क्रीम का किस प्रकार से प्रयोग करना है जिससे कि बेहतरीन रिजल्ट मिले। तो इस क्रीम को लगाने के पहले आपको उस एरिया को क्लीन करना है जिस जगह पे इसको लगाना है। क्लीन करने के बाद में आपको इसकी थिक लेयर उस एरिया पे लगानी जहाँ पे बर्न हुआ है। अगर घाव हुआ है तो पतली सी लेयर लेके लगा सकते हैं। जब इस क्रीम को लगाते हैं तो थोड़ा एक्स्ट्रा एरिया कवर करना होता है जिससे कि घाव जल्दी से भर जाए। क्रीम को एक बार सुबह तथा एक बार शाम को दो बार लगाने की डॉक्टर द्वारा सलाह दी जाती है। साथ ही इस क्रीम को यदि बर्न पर लगाते हैं तो आप एक बात विशेष तौर से ध्यान रखें, इस क्रीम को बर्न पर लगाने के बाद पट्टी नहीं करें, किसी प्रकार से उसको ढके नहीं। और घाव पे लगाते हैं, किसी प्रकार की sports इंजरी पे लगाते हैं, उसके बाद में पट्टी कर सकते हैं। कितने दिन तक इस क्रीम को लगाने से बेहतर रिजल्ट मिलता है? तो सामान्यतः देखा गया सात से दस दिन में बर्न में रिजल्ट मिलना शुरुआत हो जाती है और ये बीस दिन से लगाकर तीस दिन भी हो सकती है। किस तरह का तरह का बर्न है, कितना डिग्री का बर्न है, उस पर डिपेंड करता है। इस क्रीम का प्रयोग बच्चों में, बड़ों में, महिलाओं में तथा बुजुर्गों में सभी में लिया जा सकता है जिसमें इसकी आवश्यकता है। इस क्रीम को बच्चों की पहुंच से दूर रखें, क्योंकि यदि बच्चे इसे खा लेते हैं तो silversulphadiazine है ये कुछ नुकसान कर सकता है। अब वीडियो के लास्ट में हम जान लेते हैं इस क्रीम के क्या-क्या side effect होते हैं। तो इस क्रीम के जो कॉमनली side effect देखे गए वह है स्किन पर जहाँ पे इसको लगाया गया है रेडनेस हो जाएगी, सूजन वहाँ पे आ सकती है, इरिटेशन होना, इचिंग होना, जलन होना, आ, कुछ तरह की एलर्जिक रिएक्शन हो जाना, इस तरह की समस्याएं हो सकती है। यदि ये या इसके अलावा कोई दूसरा अनडिजर्वेबल आपको मिले, तुरंत ही आप उस जगह को साफ कर लें, अपने नज़दीकी अस्पताल में लें, जिससे कि प्रॉपर Treatment आपको दिया जा सके। तो दोस्तों ये पूरी जानकारी थी silvergesic cream के बारे में, जिसका प्रयोग बर्न के घाव को ठीक करने के लिए तथा उसके जलन तथा दर्द को ठीक करने के लिए मुख्य रूप से लिया जाता है। तो दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा, बिल्कुल नए तरीके से एक वीडियो मैंने बनाया है, उम्मीद करता हूँ यह नया तरीका आपको पसंद आया होगा। तो दोस्तों वीडियो को यहीं खत्म करता हूँ, मिलते हैं किसी नई दवा के साथ में नए वीडियो में। तब तक के लिए स्वस्थ रहें और मस्त।